क्या आपने अपने पार्टनर के हाथों धोखा खाया है? क्या आपके पार्टनर ने आपको इस कदर रुलाया है कि जीना हराम हो चुका है आपका? थर्ड पार्टी की वजह से आपके ही अपने पार्टनर ने आपको धोखा दे दिया है। थर्ड पार्टी की वजह से आपके पार्टनर ने आपकी सुननी ही बंद कर दी है। तो आज का वीडियो आपके लिए है। सो, कुछ पहले आपकी एनर्जीज़ को चेक करते हैं कि क्या है आपका हाल, क्या कुछ चल रहा है आपके दिल में। उसके बाद हम कनेक्ट करेंगे आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी की एनर्जीज़। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, चलिए मैं शफलिंग स्टार्ट करूँ उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी विशेज़, अपनी मैनिफेस्टेशन ज़रूर लिखिएगा। क्या चाहते हैं आप अपनी love लाइफ में, करियर लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में। ओके, सो लिखेंगे तो ज़रूर पूरी होगी। शफलिंग को मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ। So general collective timeless reading है। जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे ये आपके साथ रेजोनेट करेगी और जितना भी पार्ट रेजोनेट करेगा उतना रखना है आपको, बाकी का छोड़ देना है। जेंडर वाइज रीडिंग ये नहीं होती है। आप जिस भी जेंडर के हैं, आपके पार्टनर जिस भी जेंडर के हैं, इस वीडियो को देख सकते हैं। कमेंट बॉक्स में क्लेम ज़रूर कीजिएगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सभी के लिए होती है। अगर आप लोग अपनी पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे WhatsApp कीजिएगा। ध्यान ये रखना है कि हम कॉल्स नहीं अटेंड करते हैं, सो प्लीज़ सिर्फ मैसेजेस कीजिए। और personal calls, personal readings chargeable होती हैं, पेड होती हैं, फ्री नहीं होती हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, आप लिंक को ज्वाइन करके, ग्रुप ज्वाइन करके भी आप अपनी रीडिंग्स बुक करवा सकते हैं। चलिए आपकी रीडिंग्स पहले ले लेते हैं, क्या आ रही है आपकी feelings. Okay, all the divine energies, Bajrangbali universe angels, please बताइए व्यूअर्स को क्या है इनकी लाइफ में। ओके, सबसे पहले ही जस्टिस का कार्ड आ गया है। हो हो सो आप सबसे ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं जस्टिस का। सो क्लेम कीजिए जस्टिस जल्दी जल्दी। आप में से जितने लोगों को न्याय का इंतज़ार है, डिवाइन की पावर का इंतज़ार है, इंतज़ार है कर्मा का, तो ज़रूर क्लेम कीजिए जस्टिस कर्मा। ओके, सो आपका दिल टूटा है, बहुत बुरी तरीके से आपका दिल तोड़ा गया है। आपके पार्टनर ने आपको कहीं का नहीं छोड़ा है। आपके पार्टनर ने आपके दिल को इस कदर तोड़ा है कि आपका जीना मुश्किल हो गया है। समझ नहीं पा रहे हैं कि किस तरीके से ज़िंदगी बदल गई है, किस तरीके से सब बिखर गया।
सो, आपके पार्टनर ने बहुत बुरी तरीके से आपको चोट पहुंचाई है, धोखा दिया है। शायद उसी चीज़ का न्याय आप अपनी ज़िंदगी में अपने भगवान से, यूनिवर्स से, गॉड से मांगते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। सो, बहुत ही प्रोमिनेंटली यहाँ पर निकल के आई है लीब्रा तुला राशि and three of swords, Gemini Libra Aquarius Mithun तुला कुंभ राशि निकल करके आ गई है। सो, आपके आपकी लाइफ में आपने बहुत बैलेंस बनाने की कोशिश की है, ये भी ये कार्ड यहाँ पर बता रहा है, लेकिन सारे बैलेंसेस, सारे एफर्ट्स, सब कुछ बर्बाद एक झटके में कर दिया आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी की वजह से। Page of wand, so Aries Leo Sagittarius मेष सिंह धनु राशि आई है। आपने ने बहुत कोशिश की अपने पार्टनर को पकड़ के रखने की, बहुत कोशिश की कि ये मान जाए, संभल जाए, सुधर जाए। समझाने की भी कोशिश की कि ये थर्ड पार्टी ठीक नहीं है, ये इंसान ठीक नहीं है, ये बर्बाद कर देगा या कर देगी तुम्हारी ज़िंदगी। पर आपके पार्टनर को शायद नहीं समझ में आ रहा था और इस कदर थर्ड पार्टी का जादू आपके पार्टनर के ऊपर चढ़ा हुआ है जिसकी वजह से वो कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, कैंसर पाइसिस स्कॉर्पियो कर्क मीन वृश्चिक राशि। आप बहुत डिप्रेस्ड हैं, बहुत दुखी हैं। अगर आप लोग मैरिड हैं तो एक्सट्रीमली दुखी हैं कि क्या करें। अगर आपके पास बच्चे हैं, किड्स हैं, तो आप एक्सट्रीमली परेशान हैं कि अब इन बच्चों का क्या होगा, किस तरीके से लाइफ आगे चलेगी। और अगर आप लोग स्टिल अनमैरिड हैं तो आपकी ज़िंदगी में एक तूफ़ान जैसा आ गया है, क्योंकि अब आप ना आगे बढ़ पा रहे हो, ना इस पर्सन को अपने दिमाग से निकाल पा रहे हो, ना इसकी यादों को निकाल पा रहे हो, और रह पाना, जी पाना बहुत मुश्किल होता चला जा रहा है। सो धीरे धीरे आपकी लाइफ अंधेरे की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है, डिप्रेशन की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। मून, ओके, सो बहुत प्रोमिनेंटली पाइसेस मीन राशि आई है। आपको, आप में से कई लोग ऐसे हैं जिनको थर्ड पार्टी ने डराया धमकाया हो या फिर आपके पार्टनर ने डराया धमकाया हो। सो आप दोनों की लाइफ में, आपके और आपके पार्टनर की लाइफ में दुख देने वाला, तकलीफ़ देने वाला, डंक मारने वाला, जहर फैलाने वाला, ये टॉक्सिक थर्ड पार्टी सिचुएशन है। सो बेसिकली ये थर्ड पार्टी बहुत ही टॉक्सिक है। आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इसकी वजह से ही आपकी ज़िंदगी में ग्रहण लग गया है। अगर ये थर्ड पार्टी ना आती तो आपका रिलेशनशिप बहुत बहुत अच्छा चल रहा था।
हर्मिट, सो प्रोमिनेंटली यहाँ आ गया है वर्गो कन्या राशि। सो आप कहीं ना कहीं अकेलापन फील कर रहे हैं, बहुत ही लोनलीनेस फील हो रहा है। आ, ये अकेलापन जो आपकी ज़िंदगी में आ चुका है, ये खालीपन जो आपकी लाइफ में आ चुका है, इसने आपको बहुत ज़्यादा दुखी कर रखा है, परेशान कर रखा है। नहीं भूल पा रहे हो इस इंसान को, नहीं भुला पा रहे हो अपने प्यार को, क्योंकि जिस जिससे आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हो, अगर वही इंसान आपको धोखा दे देता है तो ज़िंदगी में अंधेरा छा जाता है। क्लैरिटी भी नहीं दी है। देखो आपके पार्टनर ने ना तो चीज़ें साफ़ की हैं, ना क्लैरिटी दी है कि क्यों किया उन्होंने ऐसा, किस लिए ये ज़िंदगी में थर्ड पार्टी सिचुएशन को लेकर के आए हैं। तो आपका जो दर्द है ना, वो आपकी ज़िंदगी में दिखाई देता है। लोग जो आपके आसपास हैं वो पहचान जाते हैं कि आप बहुत ज़्यादा दुखी हो। किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। कई बार आपने कोशिश की कि चीज़ें ठीक कर लो, बैलेंस बना लो, लेकिन उसके बावजूद भी आपके पार्टनर ना तो सुनने को तैयार हुए, ना ही मानने को तैयार हुए। व्हील ऑफ फॉर्चून, सो ज़रूर क्लेम कीजिएगा। व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड यहाँ निकल करके आया है लास्ट में, जो कि ये बता रहा है कि आप में से कई लोग ऐसे हैं जो अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं। इस इंसिडेंस को आप में से कई लोग भूलने की कोशिश कर रहे हैं। सो आपको एक ऐसा एहसास है, आपको पता है कि समय धीरे-धीरे हर परिस्थिति को बदल देता है। यहाँ तक कि आप में से कई लोग ऐसे हैं जो पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुके हो, पहले से ज़्यादा प्रैक्टिकल हो चुके हो, और इस चीज़ का एहसास अब आपको हो गया है कि ये लोग या इस आपका पार्टनर जिसने आपको गलत किया, जिसने आपके साथ धोखा दिया, वो आपके लायक ही नहीं था। लेकिन आप में से कई लोग ऐसे हैं जो समय पलटने का इंतज़ार कर रहे हैं, ऐसा समय जब आपका पार्टनर आपके पास वापस आ जाए और रीयूनियन हो जाए। सो अगर आप लोग रीयूनियन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा रीयूनियन, क्योंकि यहाँ पर हर वो एक्सपेक्टेड चीज़ होने वाली है जो आप चाहते हैं। सो व्हील ऑफ फॉर्चून आपकी लाइफ में फॉर्चून लेकर आता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। सो आपके दुख के बादल छटने वाले हैं, परेशानी आपकी ज़िंदगी की बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। बस थोड़ा सा इंतज़ार और, और उसके बाद चीज़ें अपने आप आपको सुधरती हुई दिखाई देंगी। सो, अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है, सो चलिए स्प्रेड लेते हैं और देखते हैं पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में क्या चल रहा है। First card, okay, so hangman का कार्ड आया है। सो डेफिनेटली यहाँ पर चीज़ें उल्टी हो गई हैं, पलट गई हैं। आपके पार्टनर यहाँ पर बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, भले आपसे दूर हैं बट आपकी याद, आपकी बातें इनको बहुत ज़्यादा अभी याद आती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि थर्ड पार्टी जिस किसी के भी साथ ये है ना, वहाँ पर बहुत दुखी हैं, परेशान हैं।
खुशियाँ नहीं हैं इनकी ज़िंदगी में। गए तो थे खुशियाँ सोच करके, लेकिन यही तो है जस्टिस, यही तो है कमाल न्याय का, उस न्याय मूर्ति का जो ऊपर बैठा हुआ है। हमारे सुख और दुख उसके हाथ में है। सो उसको अगर जब भी ऐसा लगता है कि हम ऐसे इंसान के साथ फंस गए हैं या फिर ऐसी परिस्थितियों में, ऐसी सिचुएशन में हम आ चुके हैं जहां हमारी लाइफ ख़राब हो सकती है या ये लोग हमारी ज़िंदगी के लिए अच्छे नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं उन लोगों को, उन रिश्तों को हमारी ज़िंदगी से अलग कर दिया जाता है ताकि हम और बेटर ग्रो कर सकें, हमारी लाइफ में और खुशियाँ आ सकें, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर ये कार्ड बता रहा है कि आपकी लाइफ में क्योंकि जस्टिस बहुत जल्दी आने वाला है, लेकिन आपके पार्टनर की लाइफ में यहाँ चीज़ें बहुत बुरी तरीके से अटकने वाली हैं, लटकने वाली हैं। तो ये थर्ड पार्टी सिचुएशन में खुश तो बिल्कुल भी मुझे यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहे हैं। See six of sword, so definitely यहाँ पर ऊपर से खुशियाँ दिखाई दे रही हैं, सिर्फ ऊपर ही खुशियाँ हैं जो कि दुनिया को दिखाई जा रही हैं, झूठी खुशियाँ हैं जो आप देख करके कहीं ना कहीं आपको फीलिंग आती होगी कि ये तो कितने खुश हैं, ये तो कितना अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन आप नहीं जानते हैं कि इस शांत से समुंदर के अंदर कई राज छुपे होते हैं। सो डेफिनेटली आपके पार्टनर के दिल में भी ऐसे कई राज छुपे हुए हैं। इनकी लाइफ में इतनी उथल-पुथल चल रही है, इतनी लहरों में फंस चुके हैं, इतनी परेशानियों का सामना कर रहे हैं कि मुंह छुपा करके रोने जैसी हालत कभी-कभी हो जाती है। नाइन ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। ओके, सो अभी कहीं ना कहीं आपको सोचते हुए, आपको याद करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। सो, अगर आप लोग रीयूनियन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा रीयूनियन। ओके, इनको वेट हो रहा है, ठीक है, वेट कर रहे हैं ये किसी सिचुएशन का, किसका वेट कर रहे हैं अभी देखेंगे। सो नाइन नंबर रिपीट हो रहा है, नाइन नंबर आपकी लाइफ में कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है। नाइन्थ मंथ, नाइन्थ डेट, या नौ महीने या नौ साल हो चुके हैं आपको अलग होकर के, या फिर नाइन आपका बर्थडे या एनिवर्सरी या कुछ भी इस तरीके की नियर बाई डेट हो सकती है। सो, आपके पार्टनर अभी इतने परेशान, इतने दुखी हैं, आप देख सकते हैं किस कदर मुंह छुपा करके रो रहे हैं। ओके, सो डेफिनेटली यहाँ पर टेंशन्स चल रही है इन दोनों के बीच में। ये दोनों एक दूसरे के साथ स्ट्रगल कर रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे के कार्मिक पार्टनर्स दिखाई दे रहे हैं। ओके, और ये पार्टनर तब तक साथ में रहते हैं जब तक कार्मिक्स पूरे नहीं हो जाते हैं। सो, अगर आप लोग कार्मिक्स पूरे होने का वेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली वेट आप कीजिए अगर आप करना चाहते हैं तो, बिकॉज़ यहाँ पर ये समय थोड़ा ज़्यादा जाने वाला है।
Six of cups, okay, so six number भी रिपीट हो रहा है, कुछ इंपॉर्टेंट आपकी लाइफ में हो सकता है। सो, आज बेसिकली मैं देखूं यहाँ पर भले ही अभी थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, लेकिन आपको याद करते हुए भी मुझे दिखाई दे रहे हैं। फोर ऑफ वॉन्ड, सो बहुत जल्द आपके पास आ कर के एक स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, आपकी लाइफ में खुशियाँ देना चाहते हैं। भले ही इनसे पास्ट में गलती हुई हो, भले ही इनसे पास्ट में बहुत प्रॉब्लम्स फेस की हो, लेकिन अब ये चीज़ें आपके साथ ठीक करना चाहते हैं, इसलिए आज आपकी यादों में भी खोए हुए हैं और एक कोई स्टेबिलिटी या कमिटमेंट आपसे देना, आपको देना चाहते हैं या देने के लिए सोच रहे हैं। ओके, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है। सो डेफिनेटली यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड दिखाता है कि आपको लेकर के आज काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हो रहे हैं, आपको लेकर के आज बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, आपके बात करने का तरीका, आपके जीने का तरीका इनको बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। जिस तरीके से आप इनको सपोर्ट करते रहे हो वो चीज़ें इनको याद आ रही है। जिस तरीके से आपने इनका साथ दिया है वो आज बहुत याद इनको आ रहा है। सो देख लेते हैं थर्ड पार्टी के साथ क्या हो रहा है। ओके, सो देखिए नाइन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड, सो थर्ड पार्टी भी यहाँ पर मुंह छुपा करके रोती हुई दिखाई दे रही है। सो नाइन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड देखो पार्टनर के लिए भी आया, नाइन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड आपके लिए भी आया। सो डेफिनेटली पार्टनर के लिए, सो डेफिनेटली यहाँ पर आपके पार्टनर और ये थर्ड पार्टी दोनों ही मुंह छुपा करके रोने जैसी हालत इनकी होती हुई दिखाई दे रही है। मुंह छुपाने जैसी बेसिकली हालत हो चुकी है, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने आपको, आपका दिल दुखाया है, आपको चोट पहुंचाई है, तो मुंह छुपाने के अलावा इनकी ज़िंदगी में और कुछ भी नहीं बचा है। लवर्स का कार्ड आया है। सो ओके, सो यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन जो है ना, वो अपनी लाइफ में कोई प्यार ढूंढ रही है, कोई अपने लाइफ में कोई एक पार्टनर ऐसा ढूंढ रही है जिसके साथ वो अपनी सारी ज़िंदगी बिता सके, राइट। सो यहाँ पर धोखा भी आ रहा है, ठीक है, थर्ड पार्टी यहाँ पर धोखा भी देती हुई दिखाई दे रही है आपके पार्टनर को। Eight of pentacles, okay, so देखिए आपके पार्टनर की लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं, है ना, फाइनेंशियली भी चल रही है और इमोशनली भी चल रही है। सो फाइनेंशियली तो डेफिनेटली थोड़ा टाइम ज़रूर जाएगा, बट आपका जो ये स्ट्रगल है, आपकी जो ये तकलीफ़ है, बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। बट हाँ, यहाँ पे थर्ड पार्टी बहुत स्ट्रगल में दिखाई दे रही है, थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में भी दिखाई दे रही है, बहुत मेहनत लग रही है इसकी अपनी लाइफ को सेटल करने के लिए। Okay, so page of wand का कार्ड यहाँ पर आपके लिए भी आया था और इस थर्ड पार्टी के लिए भी आया है। सो, अभी फ़िलहाल तो ये भी छोड़ने के मूड में नहीं है आपके पार्टनर को, लेकिन नियर फ्यूचर में आपके पार्टनर ज़रूर कुछ ना कुछ इस तरह के का डिसीजन लेंगे कि वो आपके पास वापस आ जाए। टावर, वाओ, सो जल्दी जल्दी क्लेम कर लीजिए टावर अगर आप सोच रहे हैं थर्ड पार्टी और पर्सन के बीच में, क्योंकि टावर मोमेंट इन दोनों की ज़िंदगी में बहुत जल्द आने वाला है। सो ये ड्रास्टिक चेंज, ये कैलामिटी ये बहुत जल्द देखने वाले हैं। ये दुखी संसार इनकी ज़िंदगी में बहुत जल्द आ रहा है। सो अगर ये ये देख रहे हैं कि थर्ड पार्टी खुश है, आपके पार्टनर खुश हैं, तो जी नहीं, यहाँ पर अंदर की बात कुछ और है। ओके, सो जो गहरे राज छुपे हुए हैं वो अभी आपको पता नहीं है, टाइम के चलते चीज़ें आपको पता चलेंगी। और डेफिनेटली जो सेपरेशन इनकी लाइफ में आ रहा है वो एक आपके लिए प्लस साइन है, आपके लिए खुशियों का एक संकेत है, जो लोग रीयूनियन चाहते हैं वो। ओके, डेथ, चलिए जी <laughs> डेथ का कार्ड आ चुका है यहाँ पर और ये कार्ड यही बता रहा है कि अब सब कुछ इन दोनों के बीच में बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। इन दोनों का ये रिश्ता, इन दोनों का ये प्यार बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। एंड ये चीज़, ये एहसास इस थर्ड पार्टी को हो चुका है कि आपके पार्टनर और ये दोनों जने बहुत लंबे टाइम तक नहीं रह सकते हैं। किसी न किसी एक जन को तो इस चीज़ का बेनिफिट उठाना पड़ेगा। सो आपके ये जो थर्ड पार्टी है, ये थर्ड पार्टी डेफिनेटली डेथ का कार्ड यही बता रहा है कि आपके पार्टनर की लाइफ से निकलने वाली है, बहुत जल्द निकलने वाली है। सो अगर आपके पार्टनर यहाँ पर अपने ऊपर थोड़ा सा काम करेंगे तो ये चीज़ें जल्दी होती हुई भी दिखाई दे रही है। लेकिन आ, क्योंकि आपका अकेलापन है, सूनापन है, आप बाहर स्टेबिलिटी चाहने की कोशिश कर रहे हो पर आपको मिल नहीं रही है। बट हाँ, जैसे ही यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन आपकी आंखों के सामने आएगी तो एक सुकून आपको ज़रूर मिलेगा। ये तो ये थे आज के कार्ड, ये थी आज की रीडिंग, ये थे आज के मैसेजेस। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। अगर हाँ तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लिया है आप सभी लोगों ने, so thank you so much. Instagram, YouTube and Facebook, किसी भी सोशल मीडिया पे जा कर के आप हमारी और रीडिंग्स भी देख सकते हैं। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.